अगर आप एक नया बिजनिस स्टार्ट करने की सोच रहे हैं आप सोच रहे हैं कि हमें कोई ऐसा बैंक जो घर बैठे लोन दे सके पता चल जाए तो भाई हमारे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा तो भाई साब आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं क्योंकि आज मैं आपको यहां पर किसी बैंक के बारे में नहीं बलकि तीन ऐसी सरकारी योजना के बारे में बताओंगा जहां पर आप ले सकते हैं एक करोड रुपे तक का बिजनिस लोन और आप यहां से बिजनिस विकलatti हो सकते हैं या अगर आप एक मैल आए तो आपके लिए इस वीडियो बहुत हैलफुल हो सकती है अगर आप अपने खुद का कोई बेजिनिस स्टार्ट करना चाहती है तो गाईस अगर आप देखना चाहते है तीन सबसे सरकारी लोन योजना हों के बारे में तो इस व पाइदा आप उठा सकते चले शुरू करते हैं। आज की समय में खुद का बिजन सुरू करना आसान काम नहीं है। बिजनिस के लिए पैसा जूटाना सबसे बड़ी चुनोती होती है। लेकिन अगर आप भी अपना खुद का बिजन सुरू करना चाते हैं। और आतम निर्भर बनना चाहते हैं, तो भारत सरकार और कई राज्य सरकारे आपको आर्थिक साहिता देने के लिए कई योजनाएं चला रही हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे तीन परमुख सरकारी योजनाओं के बारे में। इन योजनाओं के जरी आप 50 लाक रुपे तक की मदद पा सकते हैं और अपना बिजनिस आसानी से सुरूख कर सकते हैं। आए जानते हैं विस्तार में इन तीन सरकारी योजनाओं के बारे में जिनका फायदा आपको मिल सकता है। अगर आप एक महिला है तो आपके लिए वीडियो बहुत हेलप हो सकती हैं क्योंकि देखिए महिलाए आज के टाइम पे अपना खुद का बिजनिस स्टार्ट करना चाहती है लेकिन उनको कोई मदद नहीं करता। टैंसन बतलो सरकार आपके साथ है आपको यहाँ पर पूरी हैल्प मिलने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे पहली स्कीम जिसको नाम है क्रेडिट गारंटी इसकीम इस योजना का उदेश से क्या है चलिए आपको बताता हूँ इस स्कीम का उदेश यह सुक्सम लगू और मध्यमुद्योग यानि MSME को आर्थिक सायथा देना है ताकि वे अपने बिजनेस को सुरू या बढ़ा सके यानि अगर आपको कोई पहले से बिजनेस है आप उसको भी बढ़ा सकते हैं नया बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपको मिलता है इस योजना के तहट लोन इस योजना के तहट बिजनेस के लिए बिना किसी कोलेटरियल के लोन परदान किया जाता है जो विसी सुरूप से छोटे उद्धेमों के लिए फाइदेमन हो सकता है जिनहां अगर आपका छोड़ा बिजनेस है तो आप यहा देने के जुरुत नहीं है किसी भी बैंक को आप बस लोन अप्लाइ कीज़ेगा CGT, MSE, Credit Guarantee Fund Trust for Micro and Small Enterprises के तहते हैं बैंकों और NBFC को ये गारेंटी दी जाती है कि जिससे बैंक किसी को लेटल के बिना भी लोन दे सकते हैं इस योजना के तहित 5 करोड रुपे तक का लोन दिया जा सकता है मैं तो आपको ये करोड बोल लाता लेकिन आपको 5 करोड तक का लोन दिया जा सकता है अगर आप एक बड़ा बिजनिस लेना चाहते हैं पांच करोड रुपे तक का तो आप इस योजना का फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि आपकी गरेंटी सरकार ले रही है महिलाओ के लिए विसेज प्रावधा ने अगर किसी बिजनिस पर महिलाओ का मालिका नहा के तो उन्हें 80% का गारेंटी कवर दिया जा सकता है इस योजना के जरिये महिलाओ के बिजनिस को खास्तोर पर बढ़ावा दिया जाता है ताकि वे आर्थिक रूप से आत्म निर्बर बन सके महामारी के दोरान विसेज राहत दी जाती है इस लोन स्कीम में आपने देखा होगा COVID-19 के समय इस स्कीम को आपात कालीन क्रेडिट लाइन गारेंटी योजना की रूप में पेस किया गया था जिसमें MSME को आपात कालीन आर्थिक सायता परदान की गई थी जिसमें ये लोन लेकर उन्होंने अपने बिजनिस को फिर से बढ़ाया लोन कैसे अपलाई आप कर सकते हैं अगर आपी लोन लेना चाहते कैसे अपलाई कर सकते हैं इस योजना के तेहत लोन अपलाई करने के लिए आपको बैंक यद अधिक जानकारी के लिए आप CGTMSE की वैबसाइट पर भी जा सकते हैं description में आपको link मिल जाएगा चलिए अब बात करते हैं अपर नंबर दो सरकारी loan scheme के बारे में और उस loan scheme का नाम है stand up India scheme आपने इसके बारे में काफी सुना भी होगा stand up India scheme इसका उदेश्य क्या है जी हाँ इस योजना का उदेश्य क्या है चलिए बात करते हैं इस योजना का उदेश्य अनुसूचित जाती यानी SC और अनुसूचित जन जाती यानी ST और महिला का दरजा दिलाने के लिए आर्थिक मदद परदान की जाती है कौन ले सकता है इस योजना का लाब ये जानना आपके लिए जरूरी है इस योजना का लाब लेने के लिए आवेदक की आयू कंग से कम 18 वर्ज होनी चाहिए अगर आपकी उमर 18 साले तो आप eligible होते हैं इस loan के अगर हम बात करें non-individual enterprises के मामले में 51% shareholding किसी SCST वर्ग या महिला उद्यमी के पास होनी चाहिए अगर हम बात करें loan रासी की इस योजना के तहत आपको 10 लाग रुपे से लेकर 1 करोड रुपे तक का loan दिया जाता है जी हाँ 1 करोड तक का loan आप ले सकते हैं वैसे आपको यहाँ पर 10-15-20 लाग का loan तो मिली जाएगा अगर आप अपना खुद का business start करना चाहते हैं अपने पुराने business को फिर से कड़ा करना चाहते हैं अगर हम बात करें टैनर की तो guys देखिए आपको यहाँ पर इस loan को वापिस करने का time 7 साल तक का मिलता है नहीं 7 साल तक के लिए आप इस loan को ले सकते हैं जिससे business को स्थापित करने के लिए परियाप समय मिल जाता है अगर हम बात करें interest rate की इस योजना में ब्याजदर बैंकों की सबसे कम लागूदर पर होती है यानि बैंकों का सबसे कम जो भी ब्याजदर को वही आपको लगेगा जिसससे loan का बोज कम रहता है यानि guys low interest rate पर आपको ये loan मिलेगा apply करने का तरीका क्या है चलिए आपको बता देता हूं इस योजना के तहट loan लेने के लिए stand up India की website पर आपको आवेदन करना होगा यहाँ पर जाकर आप loan apply कर सकते हैं या फिर अपने नजदी की bank branch में समपर कर सकते हैं bank इस योज हैं तो loan आपके खाते में transfer कर दिया जाएगा तो guys अगर आप ये loan लेना चाहते हैं आप अपने नजदी की bank में जाकर इस loan के लिए apply कर सकते हैं आपको वहाँ पर documents सभी दिखाने होगे इस बात का आपको दियान ना करना क्योंकि जो business आप कर रहे हैं business proof भी आपको वहाँ प बात करते हैं इस तरह सकती योजना का उदेशी महिलाव को आत्म निर्भर बनाना और उनके business को बढ़ावा देना है यह योजना विशेस कर उन महिलाव के लिए है जो अपना खुद का business शुरू करना चाहती है अगर आप भी अपना business start करना चाहती है अपने पुरणे business को फ 25,000,000 रुपे तक का business loan दिया जाता है यह राइसी महिलाव के business को शुरू करने और उसे बढ़ाने में पूरी मदद कर सकती है कौन-कौन लाब ले सकता है इस loan योजना का यह योजना केवल उन महिलाव के लिए है जिनके business में 50% या उससे अधिक की साज्यदारी होती है अग नहींदा सरकार आपको guarantee नहीं देती है आपको यहां पर किसी और की guarantee देनी होगी चलिया बात करते हैं यह हम interest rate की अगर यह यहां पर कितना interest rate लगेगा अब देखें यहां पर अगर लेते हैं आप loan तो इस योजना में बियाज दर बहुत कम रखे गई है ताकि महिलाय बिना किसी आर्थिक बोज के अपना business सुरू कर सके पूरी detailed interest के हमारे पास नहीं है वो आप जाकर website या bank मचाय कर सकते हैं apply करने का तरीका क्या है चलिए आपको बताता हूँ इस योजना के तहट आप SBI की website पर जाकर आवेदन कर सकते हैं या फिर अपने इनजदी के SBI ब्रांच में जाकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं bank इस योजना के लिए आवेश सकत पातरता और सरतों की जान्स करेगा मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपना directly SBI बैंक में जाए और वहीं पर जाकर पूरी detail आपको मिल जाएगी कितना interest rate आए कैसे apply करना है क्या चाहिए होगा किसकी guarantee चीज सब कुछ आपको पता चल जाएगा ठीक है तो guys ये तीन सरकारी योजना है जिनका फाइदा आप उठा सकते हैं और घर बैठे लोन ले सकते हैं अपने business को बढ़ाने के लिए वैसे आपको यहाँ पर ज्यादा बड़ा भी लोन मिल सकता है 50 लाग तक तो यहाँ पर बोल लगा है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और शेर करना बिलक्वर बोले ताकि और लोग भी इसका लाग उठा सके अपने दोस्तों को भी शेर कर देना ताकि उनको पना चल जाएगी यह सरकारी हो जना है जिनको लेकर आप अपने business को फिर से खड़ा कर सकते हैं और इस तरह की और जानकारी पाने के लिए चैनल को जूर सब्सक्राइब करेना बैले कंदर बाद ना ताकि आपको ने उड़कोड़ प्रेकर से मिल जाएगी यह वीडियो देखें लेकर बहुत बनवाद थैंक्यू सो माच कर देखें